नमस्कार, मैं हूँ Kumar Gajendra, Janpath on the spot में आपका स्वागत है। हमारे एक दूसरे channel, social media platform podcast with Kumar Gajendra में भी आपका स्वागत है। वहाँ पर आप हमें सुन सकते हैं। अगर आपको हमारा चैनल पसंद आए तो आप इसे ज्वाइन भी कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आप हमें आर्थिक रूप से मदद करना चाहें तो आप हमारे चैनल को सुपर thanks के बटन को दबाकर हमें मदद कर सकते हैं। अब हम आपको बताते हैं कि arvindkejriwal एंड कंपनी जहाँ भी गई, जिस भी आ, उसमें उसने सत्ता में जहाँ पर भी उसने सत्या सत्ता हथियाई, वहाँ पर उसका बुरा हाल कर दिया है। एमसीडी को लेकर आज हाई कोर्ट ने, दिल्ली हाई कोर्ट ने बहुत सख्त टिप्पणी की है एमसीडी पर और यहाँ तक कह दिया कि हमें अगर आपने इसी तरीके से ये काम किया एमसीडी के अंदर तो हमें एमसीडी को बंद करने की सिफारिश करनी पड़ेगी, यानी कि हम एमसीडी को बंद कर देंगे। बहुत समय से ये सुनते आ रहे हैं कि शुभ घड़ी आएगी, शुभ घड़ी आएगी, लेकिन वो शुभ घड़ी आ नहीं रही है। ये जो बातें हैं, आज नाराज होते हुए हाई कोर्ट ने एमसीडी को कही है, एमसीडी के कमिश्नर को फटकार लगाई है इस मामले में और उन्होंने बहुत साफ तौर पे ये कह दिया है कि अब और आपसे ये बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। मामला दरअसल जो पेंशनर थे, जो एमसीडी के रिटायर्ड हो चुके लोग हैं, उनकी पेंशन से जुड़ा हुआ था। आप समझिए, जो वादे arvindkejriwal एंड कंपनी कर कर एमसीडी में आई थी, उनमें से एक वादा यह भी था कि सबको पेंशन दी जाएगी, लेकिन हालत ये हो गई, हालात इतने खराब कर दिए गए एमसीडी के भी कि अब हाई कोर्ट को इस तरीके की फटकार लगानी पड़ रही है एमसीडी को। एमसीडी ने बहुत सख्त सख्त टिप्पणी की है, तल्ख टिप्पणी की है एमसीडी पर हाई कोर्ट ने। ये सचमुच बहुत चौंका देने वाला मामला है। आप उन लोगों के बारे में सोचिए एक बार, जो लोग पूरी जीवन अपना एमसीडी या किसी भी डिपार्टमेंट को देते हैं, पूरी लाइफ वहाँ पर काम करते हैं और लास्ट में ऐसे भ्रष्ट नेता आकर उनकी जो पेंशन है, जो उनका एक तरीके से कहा जाए उनका जो मौलिक अधिकार है, जो उनको मिलना चाहिए था, उनका फंडामेंटल राइट है, वो भी पूरी तरीके से नहीं हो पाते हैं। ऐसे परिवारों के बारे में जरा आप सोचिए जिनके परिवार में सिर्फ एक पेंशन वाला ही आदमी होता है और परिवार का गुजारा उस पेंशन से ही होता है। उनके बारे में आप सोचिए कि ऐसे बुजुर्ग लोगों के कंधों पर कितनी सारी जिम्मेदारियाँ होती हैं जिन्हें निभाना होता है, लेकिन अगर डिपार्टमेंट पेंशन ना दे तो उनका क्या हाल होता है। भ्रष्टाचार में डूबे हुए नेता अपने घरों को इस कदर भर लेते हैं कि अपनी कई पीढ़ियों के लिए वो रास्ता तय कर लेते हैं, लेकिन जो कर्मचारी हैं पूरे जीवन वो मेहनत करने के बाद भी उनको जो अगर पेंशन भी नसीब ना हो तो सचमुच हमारे देश के अंदर ही नहीं, किसी भी देश के किसी भी सामाजिक दायरे के अंदर सबसे शर्मनाक बात यही होती है। और इसी शर्मनाक बात, बात पर शर्मसार होते हुए, शर्मसार करते हुए आज हाई कोर्ट ने arvindkejriwal एंड कंपनी को फटकार लगाई है। उन्होंने बहुत तल्ख टिप्पणी की है। delhihighcourt ने शुक्रवार को दिल्ली नगर निगम को कड़ी फटकार लगा दी। कोर्ट ने नगर निगम को कहा कि वह जल्दी ही कर्मचारियों और रिटायर्ड कर्मचारियों को बकाया पेंशन और सैलरी दें, वरना एमसीडी को बंद कर देंगे। यानी कर्मचारियों को सैलरी भी नहीं मिल रही है। सोचिए, आपको यही वादा किया था केजरीवाल एंड कंपनी ने कि सैलरी टाइम से मिलेगी, और इसके लिए बड़े-बड़े एडवर्टाइजमेंट, पेड न्यूज छपवाई जाती है कि हमने सैलरी दे दी है। लेकिन आज हाई कोर्ट को यह कहना पड़ा, एक बार फिर से सुनिए, हाई कोर्ट ने कहा कि रिटायर्ड जल्दी ही कर्मचारियों और रिटायर्ड कर्मचारियों को बकाया पेंशन और सैलरी दें, वरना एमसीडी को बंद कर देंगे, ये तक कह दिया है। समय पर पेंशन और सैलरी न देने के मामले से जुड़ी करीब आधा दर्जन याचिकाओं पर हाई कोर्ट आज सुनवाई कर रहा था और जिस पर उन्होंने नगर निगम के कमिश्नर को कड़ी फटकार लगा दी और यहां तक कह दिया कि हमें एमसीडी को बंद करना पड़ेगा। आप सोचिए देश के अंदर कितनी शर्मसार, देश के अंदर नहीं देश की राजधानी के अंदर कितनी शर्मसार करने वाली ये घटना है कि जिन लोगों को पेंशन या सैलरियां नहीं मिलती हैं उनका आज कैसे गुजारा चलता होगा। बहुत दुखद है। इससे इस मामले को सुनते आ रहे हैं और उस शुभ घड़ी का इंतजार कर रहे हैं। बार-बार हम ये सुनते हैं कि शुभ घड़ी आएगी, शुभ घड़ी आएगी, लेकिन हम ये सुनते हैं, लेकिन आप बकाया पीड़ितों को जो रकम है वो नहीं दे पाते हैं और इससे अन्यथा हम एमसीडी को बंद करने के लिए कहने का विचार करेंगे। कोर्ट ने नगर निगम को सातवें पे कमीशन के अनुसार बकाया भत्ता देने के लिए कहा है। कोर्ट ने नगर निगम को चेतावनी दी है कि अगर ऐसा करने में आप असमर्थ रहे तो इसके लिए आप खामियाजा भुगतने के लिए भी तैयार रहें। नगर निगम की ओर से पेश हुए MCD standing counsel Divya Prakash Pandey ने कोर्ट को बताया कि नगर निगम अगले 10 दिन के भीतर बकाया सैलरी और पेंशन का भुगतान कर देगा। ये बार-बार ऐसा ही कहते हैं, लेकिन इस बार फिर उन्होंने कहा है, नगर निगम की तरफ से कोर्ट को जानकारी दी गई कि एक समय पर यह बकाया 1000 करोड़ रुपए के आसपास तक पहुंच गया था।
अब हमने 400 करोड़ रुपए तक इसको ले आए हैं, इसको नीचे कर दिया है। कोर्ट ने कहा कि आप अपने कमिश्नर को बता दीजिए कि हम कठोर कार्रवाई करेंगे और चार साल चार साल का इंतजार नहीं करेंगे। इस मामले को सिर्फ चार हफ्ते में खत्म कीजिए। कोर्ट ने बहुत बड़ी एक डेडलाइन एमसीडी को दे दी है। दिल्ली सरकार की तरफ से पेश हुए वकील सत्यकाम ने यह जानकारी दी कि 24 जनवरी को ही दिल्ली सरकार ने 803 करोड़ रुपए की राशि का भुगतान किया है। दिल्ली सरकार को, आप समझिए, दिल्ली सरकार ने 803 करोड़ रुपए की राशि का भुगतान किया है। ये जो दिल्ली सरकार के वकील थे उन्होंने कहा, लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि आखिर एमसीडी के जो कर्मचारी हैं, डीटीसी के जो कर्मचारी हैं या जो भी रिटायर्ड पेंशनर जो कर्मचारी हैं, उनको उनका जो अधिकार है, जो देखिए इसमें एक सिस्टम को भी समझिए, ये कोई ऐसा पैसा नहीं है जो सरकार देती है, ये वो पैसा है जो किसी भी सरकारी कर्मचारी की जो सैलरी होती है, जो वेतन होता है, उसमें से एक छोटा सा मिनिमम अमाउंट काट कर जो फिक्स्ड है उसको काट के जमा किया जाता है। यानी कि ये पैसा उन्हीं लोगों का है। और जो हमारी भ्रष्ट सरकारें हैं, भ्रष्ट जो मैनेजमेंट है, या हम सीधे सीधे कहें कि जो केजरीवाल एंड कंपनी है, वो पैसा भुगतान नहीं कर पा रही है। आखिर वो पैसा जा कहाँ रहा है? जिस सरकार के अंदर पांच पांच हजार करोड़ रुपया सिर्फ एडवर्टाइजमेंट पर खत्म कर दिया जाएगा, पांच पांच सौ करोड़ रुपए के विज्ञापन लगा दिए जाएंगे, उन सरकारों के पास पैसा आखिर कहां से आएगा? बहुत बड़ी बात है। लेकिन सबसे जो शर्म की बात है, उन परिवारों, उन लोगों के बारे में सोचिए कि एक इंसान, एक व्यक्ति अपना पूरा जीवन, यानी कि 20 साल की उम्र से वो शुरू करता है किसी डिपार्टमेंट में, किसी विभाग में काम करना, और 20 साल से वो 40 साल तक वहां पर नौकरी करता है। जब वो 60 साल का होता है तो रिटायर होता है उसके आसपास, और जब वो रिटायर होता है तो इस ये आस उसके मन में हमेशा रहती है, उसके और उसके परिवार के मन में, जो उनको मॉरली सपोर्ट करती है कि हम लोगों को जो पेंशन मिलेगी, जो हमारे फंड्स होंगे, वो हमें पूरे जीवन के जो बचा हुआ उनका जीवन है उसको सही तरीके से व्यतीत करने के लिए सपोर्ट करेंगे। लेकिन हमारे भ्रष्ट नेता उस पैसे को भी खा जाते हैं और अंत में वो बेचारे अपनी पेंशन के लिए भी मारे मारे घूमते रहते हैं। समय ऐसा होता है जो 60 साल का जब बुजुर्ग होता है और वो पेंशन के लिए दौड़ रहा होता है। कितना शर्मनाक है इस देश के अंदर इन नेताओं के बारे में जरा सोच के देखिए कि इनका आखिर आप लोग क्या हासिल करते हैं। हम बहुत छोटे से एक वोट को समझते हैं कि हमारा वो वोट क्या करेगा, लेकिन वही वोट, एक वोट इनको चुनकर यहां तक भेजता है और ये हमारे सैलरी और हमारे वेतन, हमारी पेंशन सब कुछ खा जाते हैं, सब डकार जाते हैं। बहुत शर्मनाक है। आज हाई कोर्ट ने जितनी सख्त टिप्पणी इन पर की है, सचमुच इनको शर्म आनी चाहिए। और हाई कोर्ट इस बार बहुत सख्त है। एमसीडी किसी डिपार्टमेंट को बंद करने तक की अगर हाई कोर्ट कहता है तो सचमुच ये शर्मिंदा करने वाला है। बहुत शर्मनाक है ये। अगर आपको हमारी खबर अच्छी लगी हो तो आप इसे लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिएगा। कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय जरूर लिखिएगा, इससे हमें ऊर्जा मिलती है। जय हिंद, जय भारत।